एक नया सम प्रैक्टिस के लिए Bank Reconciliation Statement अगेन उसके आगे बढ़ रहे हैं हम। कैश बुक का ही Balance दिया है। See credit balance as per cash book, ये ध्यान रखना है। कैश बुक का Balance है तो ऑब्वियसली डेबिट का मतलब होता है प्लस, क्रेडिट का मतलब होता है माइनस। तो मैंने आपको बताया है कि मैं डेबिट भी लिख रही हूँ, क्रेडिट भी लिख रही हूँ और प्लस माइनस भी लिख रही हूँ, तो आपके लिए ईजी रहेगा। आप प्लस माइनस अगर आप, अ, फॉलो कर रहे हो तो यहाँ प्लस यहाँ माइनस, सिंपल, ठीक है। आप डेबिट क्रेडिट फॉलो कर रहे हो तो डेबिट क्रेडिट, तो उसके हिसाब से ही चलना है। हाँ, एड लेस कर रहे हो तो फिर डिटेल डिटेल यहाँ पे ऐड वाले, जो भी यहाँ पे मैं ऐड वाले में डालने वाली हूँ वो आप ऐड में डालना, फिर लेस में डालना, and then you can find out. बहुत ईजी है, बस फॉर्मेट ही तो चेंज करना है। चलो, credit balance as per cash book, so यहाँ हम लिखेंगे balance as per cash book. अब यहाँ पे ब्रैकेट लिखेंगे ओडी। ओडी का मतलब होता है ओवरड्राफ्ट, मतलब माइनस का Balance है। क्रेडिट Balance है तो हम क्रेडिट पे लिखेंगे यहाँ पे 4260। क्रेडिट Balance है तो क्रेडिट में लिखना है, मतलब ओडी ओवरड्राफ्ट Balance है, माइनस का Balance है, ठीक है, तो वो ध्यान रखना है। चलो नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देखते हैं। Cheque drawn but not presented for payment. अब ये चीज ध्यान रखनी है, ड्रॉन एंड इश्यूड सेम होता है, drawn and issued will be same, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे हमने चेक इश्यू किए हैं, cheque issued but not presented for payment, ठीक है। अच्छा, अब इसके लिए हम क्या करेंगे, याद है ना, ये हाथ हमारा कैश बुक, ये हाथ हमारा पासबुक। अब हमने क्या किया, इश्यू किए चेक कितने के, 1900 के। इश्यू करते ही हमने कैश बुक को माइनस कर दिया, नीचे लेकर गए, क्रेडिट कर दिया, माइनस कर दिया। बैंक में वो प्रेजेंट ही नहीं हुए तो बैंक में तो कुछ हुआ ही नहीं, बैंक का Balance वैसे का वैसे ही पड़ा हुआ है। क्या करेंगे अब, हमारे पास कौन सा Balance है, हमारे पास कैश बुक का Balance है, मतलब हम इसी बुक को हिला सकते हैं, इसको तो हिला ही नहीं सकते। तो इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, इसको प्लस करना पड़ेगा। एज यू कैन सी ये माइनस किया था, इसी को ही हम चेंज कर सकते हैं इक्वल करने के लिए, तो हम इसको वापस प्लस करेंगे। तो प्रेजेंटेड के लिए कहाँ जाएगा, यहाँ पे प्लस में, डेबिट में, ठीक है। चलिए the next one, cheque deposited but not collected by the bank till date. Now again हमने चेक डिपॉजिट किए हैं बट वो अभी तक क्रेडिट नहीं हुए। चलो कर लेते हैं, cheque deposited but not collected या क्रेडिटेड।
क्रेडिटेड या कलेक्टेड, ठीक है। अब again cash book, passbook, cash book के अंदर हमने पैसे डाले, मतलब ऑब्वियसली बैंक में पैसे डाले तो कैश बुक में बैंक कॉलम में बढ़ा देंगे, तो हमने 2100 से इसको बढ़ा दिया। यहाँ तो आए नहीं अभी तक, यहाँ पे तो कुछ चेंज नहीं हुआ, क्या करें? हमारे पास कौन सी बुक है? कैश बुक है, इसी को हिला सकते हैं। क्या करना पड़ेगा इक्वल करने के लिए? कम करना पड़ेगा, तो 2100 रुपीज़ हम कहाँ डालेंगे? माइनस में। समझ आ रहा है ना? एक कैश बुक है, एक पासबुक है। कैश बुक में जो चेंजेस आए, कैश बुक को अपने आप को ही करेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि पासबुक तो है ही नहीं आपके पास। आपके पास जिस भी बुक का Balance होता है वही बुक आपके पास है, तो आपके पास कौन सी बुक है? कैश बुक। चलो next, interest on overdraft not recorded in the cash book, ठीक है। यहाँ पे आप ट्रांजैक्शंस जो भी हैं 1 2 3 इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। Third one, interest on overdraft. चलिए, इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट मतलब कटा है पैसा, है ना। इन ओवरड्राफ्ट मतलब जो बैंक ने हमें फैसिलिटी दी थी उसके लिए उन्होंने इंटरेस्ट चार्ज किया है। अब ये पासबुक, कैश बुक, पैसे कम हुए किसमें? पासबुक में, क्योंकि बैंक वालों ने आपके अकाउंट में से पैसे कट किए हैं, ठीक है, कट किए ही नीचे चला गया। अब कैश बुक को तो पता ही नहीं अभी तक क्या करें, हम तो कैश बुक को ही चेंज कर सकते हैं इक्वल करने के लिए। इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा? इसको भी नीचे लाना पड़ेगा। सो इसीलिए हम बैंक ओवरड्राफ्ट को माइनस करेंगे 200, ठीक है। तो सामने बैंक अकाउंट में माइनस हुआ है, इसीलिए हम भी माइनस करेंगे। Next, a cheque of rupees, interest on overdraft हो गया, हाँ। Cheque of rupees 400 was received from a customer. It was correctly recorded, correctly entered in the cash book but omitted to be banked. अब इसमें 400 रुपये हैं, सोचो cash book, bank, cash book में आपने करेक्टली रिकॉर्ड कर लिया, पैसे आ गए थे, बढ़ा दिया, यहाँ तो भेजा ही नहीं चेक, भेजा ही नहीं तो वहाँ पे तो कुछ चेंज हो ही नहीं सकता है, हो ही नहीं सकता, तो क्या करें अब? कैश बुक को क्या करना पड़ेगा? इक्वल करने के लिए नीचे करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। So again four transaction, cheque, cheque received, अब इसको इस तरीके से लिखेंगे, cheque received but omitted to be banked, omitted to be banked, हम बैंक में डालना भूल गए, तो क्या करें? कैश बुक से भी हटा देना पड़ेगा, हमें माइनस कर देना पड़ेगा 400 रुपीज, ठीक है। चलिए the last one, bank paid club fee for 500 rupees as per the standing instruction. Bank को जब तक हम कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं देते तब तक वो हमारे अकाउंट में से पैसा नहीं कट करते, ठीक है। तो अब क्या होगा, बैंक ने हमारे अकाउंट में से 500 रुपये कट कर लिए हैं, मतलब हमारा अकाउंट में से कम हो गया 500 रुपये, ठीक है। हमारे कैश बुक में हमें नहीं पता था, भूल गए, स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन दिए हुए थे लेकिन याद नहीं रहा कि कट गए होंगे, ठीक है। अब देखा बैंक में तो कट गए हैं, बैंक तो माइनस है, हमें क्या करना पड़ेगा अब कैश बुक में इक्वल करने के लिए, क्योंकि ये तो ऊपर है प्लस है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसको नीचे लाना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। सो लास्ट हमारा जो ट्रांजैक्शन है दैट इज बैंक पेड, यहाँ लिखेंगे हम bank paid club fee as per standing instructions. हमने स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस दी हुई थी बैंक को, तो इसके लिए बैंक ने हमारे अकाउंट में से 500 रुपीज़ कट कर लिए। तो हम क्या करें, हम भी, हमें भी कट करने पड़ेंगे अपने कैश बुक में से, ठीक है। चलो अब Balance देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखो माइनस का Balance ज़्यादा है, दिख ही रहा है, प्लस में तो कुछ है नहीं, माइनस का Balance ज़्यादा है तो जो Balance आएगा वो भी ओडी ही आएगा, माइनस का ही आएगा। माइनस का Balance ज़्यादा है, माइनस में देखो ज़्यादा है, प्लस का तो कुछ हुआ ही नहीं, तो इसलिए यहाँ पे जो Balance आएगा हमारा, यहाँ पे Balance as per passbook, ऊपर कैश बुक है तो नीचे पासबुक, इसे आप लिख सकते हो ओडी Balance ऑल्सो। इवन आपको पता है कि कैश बुक के अंदर हमने किया था ना, कैश बुक के अंदर क्या होता है, debit is plus, credit is minus. Passbook में क्या था, पासबुक में debit is minus and credit is plus, credit is plus, ठीक है। सो यहाँ पे हम इसके ब्रैकेट में, यहाँ पे ब्रैकेट में हम डेबिट Balance भी लिख सकते हैं, डी आर, ओडी की जगह डी आर भी लिख सकते हैं, बोथ आर अलाउड। ओडी लिख सकते हो तो ओडी भी लिखना है, जैसे आपको सही लगे, ठीक है। अब इसका टोटल करेंगे, माइनस का दिख रहा है ज़्यादा है तो पहले वो टोटल कर लेते हैं। Sixty three, sixty three, sixty, ये दोनों को प्लस करके ये nine hundred plus two hundred, eleven hundred, ये हो गया zero six four seven, and उसमें से नाइनटीन हंड्रेड हम माइनस कर देंगे, जीरो सिक्स फाइव सिक्स में से वन गया five, so we got here five five six zero. So this one and total here is seven four six zero, seven four six zero, simple as that. Balance जो बचेगा वो हमारा, हमारी दूसरी बुक का जो भी Balance होगा वो आ जाएगा। इजी है, और करते हैं सम और प्रैक्टिस करते हैं और अच्छे से इजीली समझ आएगा।